नमस्कार दूस्तू दूस्तू आज जम बात करने वाले हैं भुने अमरूद के फ्वाइदों के बारे में बात करेंगे दूस्तू अमरूद सबसे पसंदीदा फलो में से एक माना जाता हैं अमरूत स्वाद में बेहत स्वादिस्ट और पोशक तत्व से भरपूर हैं आपको बता दे कि अमरूत के अंदर कई महतुपूर पोशक तत्व जैसे प्रोटीन, फाइबर विटामिन A, विटामिन C, विटामिन E, विटामिन B, 6, आइरन, केलसियम, मेगनेशियम, आइरन, पर, कोटेशियम, सोडियम, जिंक आदी, पोशक तत्व पाए जाते हैं इसके सेवन से सेहत को कई फाइदे हो सकते हैं दोस्तो आज हम आपको बता रहे हैं भुने हुए अमरूत के फाइदू के बारे में नमबर एक, भूग को बढ़ाए दोस्तो भूग बढ़ाने में भुनावा अमरूत आपके बेहद कामा सकता हैं ऐसे में आप नियमित रूप से भुनेवे अमरूत का सेवन करें ऐसा करने से ना केवल आपकी भूग में बढ़ोतरी होगी बलकि लीवर से जुड़ी समस्या स नमबर दो, मानसिक स्वास्ते के लिए बैतर दोस्तो मानसिक स्वास्ते को बैतर बनाने में भुना हुआ अमरूत आपके बेहद कामा सकता हैं बता दे कि कुछ लोग बेहद सुस्ती महसूस करते हैं वे लोग अपने अंदर उज्जा का संचार करने के लिए भुनेवे अमर अम्रूद के सेवन से लोगों का दिमाग तेज हो सकता है नमबर 3 पुरानी खासी भी हो जाए ठीक दोस्तों पुरानी खासी को दूर करने में भुनावा अम्रूद आपके बेहद कामा सकता है ऐसे में आप अम्रूद को बीच में से काटकर उसमें काला नमक लगाएं और हलका आग में पका कर उसका सेवन करई ऐसा करने से वैक्टि की पुरानी से पुरानी खासी भी दूरो सकते है आप भुणे वे अम्रूद को बिना नमक लगाए भी खा सकते हैं नमबर चार पाचन किरिया को बनाए बेでは दोश्तो पाचन किरिया को तंधुर बनाने में भुना हुआ अम्रूद आपके बेहद कामा सकता है ऐसे में आप अम्रूद का सेवन काले नमक के साथ कर सकते हैं ऐसा करने से ना केवल पाचन किरिया मजबूत हो सकती है बलकि पेट की कई समस्याओं से राहत भी मिल सकती है नमबर पाच एनरजी लेवल बढ़ाए दोस्तो यदि वैक्ति लो एनरजी महसूस कर रहे हैं या वे बेहत धकान महसूस कर रहा है तो ऐसे में हो सकता है कि उसके सरीर में उर्चा की कमी हो गई है बता दे कि भूने वे अम्रूद से ना केवल उर्चा का इस्तर सही रह सकता है बलकि ये वैक्ति की सुस्ति को भी दूर करने में उप्योगी है दोस्तो आए जानते हैं कैसे भूने अम्रूद दोस्तो अम्रूद को भूनने के लिए आप सबसे पहले अम्रूद को अच्छे से धोएं उसके बाद उसे मंदी आच पर गैस पर रखें अब थोड़ी देर बाद जब उसके छिलके करंग बदनने लगे तो गैस से उतार कर ठंडा करके खाएं दोस्तो भूना हुआ अम्रूद सेहत के लिए बेहद उप्योगी हैं लेकिन यदि आपको अम्रूद के सेवन से किसी भी परकार की एलर्जी महसूस होती है तो इसे अपनी डाइट में ज तो भूने वे अम्रूद को डाइट में जोडने से पहले एक बार एक्सपर्ट की सला जरूर ले दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें